वेलकाम ट्रेंज तो माइट लाटर प्ले यूट्व सेनल तुड़ेए आपना वीडियो के लिए कोपी राइट फ्री वीडियो मूजिक और बोल्यूड सौंग कहा से मिलने वाला है इस वीडियो में आपको सारा का सारा देखने को मिलेगा एक्सुली दूसरों का प्रोडाक्ट इन्वेंशन कोपी करने से रोकना ही होता है कोपी राइट लाइसेंस जीहाँ अगर आपने कुछ चीज बहुत मैनेत के साथ बनाया है और किसी और ने सिर्फ आपका क्लोन करके ही आपसे भी ज्यादा दौलत कमा ले तो एसे में आपके स साथ बहुत ही बुरा होता है यसे ही YouTube में यूटूब कोफिरेट लाइसिंस बनाया गया है ताकि युई भी किसी दूसरे का कॉंटेन कोपी ना कर कुछ अच्छा है सिर्फ copyright claim मिलने से आपका सेनल में कोई खत्चा नहीं है बलके आप अपना सेनल मोनिटाइज भी कर सकते हो पर उस copyright claim मिलने वाला वीडियो का अपना वीडियो में आट करते हो तो दियान रखे वो copyright फ्री होना सहे परना आपका वीडियो में copyright claim मिल जाए और अगर आपको copyright आपका सेनल के लिए बहुत ही खत्चा होता है जी हाँ 90डेस के अंदर आपको अगर की copyright इस्टिक मिल जाता है तो यह से में आपका सेनल यूटूब से ब्यान किया जाएगा नाव copyright इस्टिक आपको कप देखने को मिलता है अगर आपने किसी दूसरे का content copy क्या है और उस actual content वाले को पता चल जाता है तो यह से में वह आपको copyright इस्टिक सकता है कि अगर आपने यूटूब में कोई hacking वीडियो फूल प्रैक्टिकल साथ ब्रीफली वीडियो अपलोड करते हो या फिर आप कोई यहीसा वीडियो डलते हो जिसे कुम्पानी या फिर किसी दूस्टों का लॉस होता है तो ऐसे में भी आपका वीडियो में copyright इस्टिक आ सकता है जैसे कि मैं उस दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था कि लैटेस्ट वांडरशेफ फिल्मोरा एक्स वीडियो टिंग सप्टेर को आप अपना पीसी में फिरी में कैसे एक्टिबेट कर सकते हो और अगर आपने एसा वीडियो देखना साते हो तो मुझे फेस्बुक या फिर इनिस्टेग्राम पर फोलो कर सकते हो वहाँ पर आपको एसा वीडियो मिल जाएगा और इसके अलोब अगर आपने यूटूब के बारे में कुछ गलत कहा तो भी आपको copyright इस्टिक देखने को मिल सकता है अभी हम सलते है कि copyright free background music, bollywood song और copyright free video कहा से डाउनलोड किया जाता है यूटूब में ही आपको बहुत सारा copyright free content देखने को मिलगा पर दिक्कत यह है कि आपको find कैसे करना है तो copyright free content find करने के लिए चलते है यूटूब के अंदर तो यूटूब में copyright free video, song, music find करना बहुत ही आसान होता है simply आपको क्या करना है आपको जो भी साहिए और पहले search कर लेना है जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि यूटूब में copyright free Bollywood song कैसे find कर सकते है तो simply क्या करना है search कर लेना है जैसे मैं Bollywood song search करता हूँ और आप कोई specific नाम से भी search कर सकते हो और यहाँ पर simply क्या करना है इस search को filter करना है तो filter में जाके features पर आपको creative commons देखने को मिलेगा तो simply यहाँ पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको जितने भी Bollywood song देखने को मिलता है यह सारे के सारे copyright free है तो इसको check करने के लिए वीडियो का description पर जाके देख सकते हो license पर लिखा हुआ है creative commons attribution license और bracket के अंदर आप देख सकते हो reuse alert मतलब कि इस song को दुबरा use करने का permission है इसको download करके आप अपना वीडियो में add कर सकते हो आपका वीडियो में कोई भी copyright claim देखने को नहीं मिलेगा इसी तरह आप अपना वीडियो के लिए music या फिर वीडियो भी find कर सकते हो इससे allow भी आपको कोई effect चाहिए जैसे कि वीडियो create करने के लिए blood effect चाहिए तो simply यहाँ पर search करना है blood effect in green screen search करने के बाद यहाँ पर पहली की तरह filter कर लेना है तो features में जाके creative comments पर click करने के बाद यहाँ पर आपको जितनी भी effect देखने को मिलता है इस सारके सार copyright free है इनको आप अपना वीडियो में बहुत आसनी से use कर सकते हो इसके allow भी YouTube में एक ऐसा channel है जो copyright free content प्रोबाइड करता है तो channel का नाम है NCS इस channel में आपको जो भी content देखने को मिलता है music, songs, effect सारके सारा copyright free है तो बहुत आसनी से यह आप डाउनलोड करके आप अपना वीडियो में एड़ कर सेखते हो इसके allow भी YouTube ने YouTubers के लिए एक बहुत अच्छी features डाला है तो इसके लिए आपको एक YouTube channel होना जोरूरी है तो आपको क्या करना है कोई भी browser में YouTube studio आपिन कर लेना है जिसकी में विरप ड्राउजर में ही आपिन कर लेता हो और अगर आप mobile में करना साते हो तो desktop mode enable कर लेना है यहाँ पर आप स्क्रोल करके निच्छा के देख सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारा free music आपको देखने को मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हो और यहाँ पर आपको बहुत सारा sound effect भी देखने को मिलेगा और इसमें आपको दो तरह की audio track देखने को मिलता है एक है attribution not required और एक है attribution required जी हाँ तो इसको detect करना बहुत याशन होता है अगर आपको लाइसेंस पर YouTube का logo दिखाए देता है तो इसका मतलब इन सबका attribution required नहीं है इनको आप डाइरेक्ली डाउनलोड करके आप अपना वीडियो में यूज कर सकते हो आपका कोई भी copyright claim देखने को नहीं मिलेगा और जिन सब audio track का लाइसेंस पर डाबोल सी का logo मतलब की creative commons का logo दिखाए देता है तो इन सब audio track आप अपना वीडियो में यूज करने के लिए attribution देना mandatory होता है जिसके मैं आप लोगों को filter करके दिखा देता हो यहाँ पर filter करने के बाद नीचे आपको दिख जाएगा attribution not required यहाँ पर किलिक करने से जितने भी audio track देखने को मिलता है इन सब आप डाइरेकली डाउनलोड करके आप अपना वीडियो में आड कर सकते हो पर कुस audio track का attribution required होता है जैसे मैं फिर से filter करके दिखा देता हूँ यहाँ पर filter करने से नीचे आप लोग देख सकते है यहाँ पर किलिक करने से यहाँ पर आप देख सकते हो license पर double C का logo रहता है मतलब की creative commons का logo तो इन सब audio track का attribution देना mandatory होता है मतलब की आपको देना ही पड़ेगा तो इसका attribution देने के लिए simply creative commons license पर किलिक करने के बाद यहाँ पर आपको view details दिख जाएगा यहाँ पर view details पर जाना है view details पर जाने के बाद यहाँ पर आपको attribution दिखाई देगा तो simply इसको copy कर लेना है copy करने के बाद इस audio track को download करके आप अपना वीडियो में add कर सकते हो add करने के बाद जिस किसी वीडियो में आपने इस audio track को use किया है उस video का description पर इस activation को paste कर देना है सिर्फ इतना ही काम करना है इतना ही करने के बाद आपका वीडियो में कोई भी copyright के लेम देखने को नहीं मिलेगा तो इसके अलोब यह कुछ वापसेट होता है जो copyright free content प्रोवाइड करता है इसमें से एक बहुत ही फेमास वापसेट है mixkit.co वापसेट का लिंक आपको वीडियो का description पर मिल जाएगा यहाँ पर आने के बाद आपको बहुत सारा वीडियो, music, साथी साथी वीडियो, template भी आपको देखने को मिलेगा यह सारा का सारा copyright free है यह आप बहुत आसनिक से डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में एड़ कर सकते हो सिंपली यहाँ पर view पर किलिक करना है किलिक करने के बाद यहाँ पर आप subscribe plan भी buy कर सकते हो और यहाँ पर download preview पर click करके आप free में download करके आप अपना वीडियो में add कर सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो download होना इस्टार्ट हो गया पर कोई भी copyright free content यूज़ करने से पहले आपको एक बात ध्यान रखना है कि minimum एक content आपका खुद का होना सही है जैसे कि example के दोर पर अगर अपने इस ओपसेट से वीडियो डाउनलोड करके आप अपना वीडियो में add करना सही हो तो audio आपका होना जोरूर होता है अगर अपने यहाँ से music डाउनलोड करके आप अपना वीडियो में add करते हो तो वीडियो आपका होना सही है मतलब कि दोनो ही कॉंटेन में से एक कॉंटेन आपका होना ही सही है बरना आपका वीडियो में कोपीराट के लेम नहीं भी आ सकते है पर रियूस कॉंटेन जोरूर लगेगा जो बात में सेनल मोनिटाज करने के बैक्त बहुत ही दिक्कत होता है So, how was the video? If this video is helpful for you, then please like, share and subscribe my youtube channel for regularly worse computer gigs, problem, solutions and tech related videos So, thanks for watching, see you in the next video